नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य के आज की कड़ी में। और हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? हम लोग यूथ कंपटीशन का pyq देख रहे हैं हिंदी साहित्य का। देखिए, हिंदी साहित्य के विद्यार्थी जो Net jrf की परीक्षा जून 2024 में देने जा रहे हैं और उनको यह pyq जरूर देखना चाहिए। इससे पहले के भी वीडियो, तो इससे पहले हमने क्या किया था कि, अ, 25 क्वेश्चन हमने किया था एक वीडियो में, फिर पच-, अ, फिर 25 किया तो 50 क्वेश्चन तक हो गया है। आज हम लोग 51 से 75 तक देखेंगे, ठीक है। इससे पहले कि, अ, 2000, अ, आपका 19 20 21 का हो चुका है, 19 20 21 का हो चुका है, उसको भी आपको देखना चाहिए। इस समय हम लोग 2022 का कर रहे हैं, दिसंबर 2022 में जो पेपर हुआ था उसका सलूशन, इसमें भी दो वीडियो हो चुके हैं जिसमें कि 50 क्वेश्चन हो चुके हैं। आज 51 से लेके देखेंगे। और आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को देखिए ताकि आपको यहाँ से एहसास हो कि ये कैसे क्वेश्चन आया था और उसका आंसर क्या है, ठीक है। बाकी जो चीज़ें आपके मन में डाउट है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो शुरू करते हैं दिसंबर 2022, फिर इसके बाद 23 का हम लोग करेंगे। और आगे कोशिश होगा कि 50-50 क्वेश्चन किया जाए 2023 वाला जब शुरू होगा, यानी कि इसके एक वीडियो के बाद, तो 50-50 तो दो ही वीडियो में हो जाएगा, जो कि मतलब इसलिए हम 25 क्वेश्चन कर रहे हैं कि ज़्यादा लंबा ना हो जाए और ज़्यादा उबाऊपन ना हो, मतलब कि आप कम समय के लिए कम समय में हो जाए। क्वेश्चन नंबर 51 है, 51 शुरू करते हैं। 51 है, सतपुड़ा के जंगल कविता में जंगल के संबंध में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? कौन सा विशेषण प्रयुक्त है? तो जगमगाते जग जागे, नींद में डूबे हुए से, चिलचिलाते जले, घिनौने घने, कंप से कनकने। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मतलब इसका सही जवाब की बात की जाए तो ऑप्शन नंबर 4 बी डी और ई। ऑप्शन नंबर 4 बी डी बी डी और ई है। सतपुड़ा के जंगल कविता में जंगल के संबंध में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? तो आपका यहाँ पे बी है, नींद, मतलब कौन कौन सा आया है, कौन कौन सा कविता में आ, कौन कौन से लाइन आई है, कौन कौन से शब्द आए हैं, कौन कौन से वाक्यांश आए हैं। तो नींद में डूबे हुए से यह आया है, और घिनौने घने आया है, और उसके बाद कंप से कनकने भी आया है। नहीं आया है जगमगाते जगे जागे यह नहीं आया है, और चिलचिलाते जले यह भी नहीं आया है। तो बी डी और ई ऑप्शन नंबर 4 सही है। अगला क्वेश्चन नंबर 52, क्वेश्चन 52 की बात की जाए तो प्रिय प्रवास किन छंदों में रची गई है? तो प्रिय प्रवास किन छंदों में रची गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 2, यानी कि बी द्रुत विलंबित, सी शार्दुल विक्रीडित और ई मंदाक्रांता। तो बी सी और ई यहाँ पे सही जवाब है। अगला है क्वेश्चन नंबर 53, भ्रमर गीत पदों में गोपियां उद्धव को किन, इन।
इन वचनों से संबोधित करती हैं। तो भ्रमर गीत पदों में गोपियाँ उद्धव को किन वचनों से संबोधित करती हैं? तो इसका सही जवाब है आपका ए, सी और डी। ए, सी और डी ऑप्शन नंबर तीन सही है। ऑप्शन नंबर तीन ए, सी और डी। जोग सिखावन पांडे, इसके बाद सी है मधुकर मधुम मधुकर मधु मतवारे, इसके बाद आपका डी है घोष बड़ो व्यापारी। अगला है क्वेश्चन नंबर चौवन। <clears throat> क्वेश्चन नंबर चौवन है मैला आंचल के स्त्री पात्र कौन है? तो मैला आंचल के स्त्री पात्र आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवन है, जिसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, बी, डी और ई, यानी कि फुलिया है, फुलिया है, आभा रानी है, फिर मंगला देवी है, बी, डी और ई। अगला क्वेश्चन है तमस उपन्यास के पात्र आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन, तमस, पचपन में तमस, तो तमस उपन्यास के पात्र आपको बताना है। छप्पन में क्या है, एक मिनट, हाँ पचपन, तो, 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 तो तमस उपन्यास के पात्रों को बताना है।
तो यहाँ पे सही जवाब देखते हैं। तमस उपन्यास के पात्रों की बात की जाए तो इसमें देखिए प्रमुख पात्रों में कौन कौन है, हरनाम सिंह है, हयात बख्श हैं और देवदत्त हैं। तो सी, डी और ई आपको कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन नंबर तीन में। कहाँ पे? तीन में, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानस का हंस उपन्यास की रचना में अमृतलाल नागर ने निम्न पुस्तकों से सहयोग लिया था। मतलब कि आप वह पढ़ेंगे, भूमिका पढ़ेंगे तो वहाँ से पता चल जाएगा कि इन्होंने इसे लिखते हुए, जो कि तुलसीदास के जीवन के पे आधारित है, तो किसका किसका किन किन पुस्तकों का सहयोग लिया था, यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। मानस का हंस ऑप्शन नंबर चार कौन सा है आपका? चार, ए, डी और ई सही है। तो यहाँ पे हम देखते हैं ए, डी और ई मतलब किससे किससे सहयोग लिए थे, ए, डी और ई। ए का मतलब कि तुलसी काव्य मीमांसा से, और डी मतलब काशी का इतिहास से या पुस्तक, इससे इन्होंने सहयोग लिया था, और अकबर नामक पुस्तक। इन तीन पुस्तकों का जो ऑप्शन में दिया गया है, इन इनमें से तीन पुस्तकों का इन्होंने सहयोग लिया था मानस का हंस लिखते हुए, और मानस का हंस नेट के सिलेबस में है अमृतलाल नागर का, तो इसके बारे में जानना हमें ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, तीसरी कसम कहानी के पात्र कौन है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तीसरी कसम कहानी के पात्र कौन है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, ए, बी और डी। ए, बी और डी का मतलब कि लाल मोहर है, पलट दास हैं,
और इसके बाद धुन्नी राम है। लाल मोहर, पलटदास, धुन्नी राम, ठीक। तीसरी कसम या फिर मारे गए गुलफाम, फणीश्वरनाथ रेणु की रचना नेट के सिलेबस में है। और जैसे कि रोज का नाम गैंग्रीन है, अज्ञेय का जो रोज है और <laughs> आ ही गया। कितनी सौभाग्य की बात है, जिसका हम मतलब यह हम जानबूझ के नहीं किए थे, बल्कि एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रहे थे। जैसे रोज का नाम गैंग्रीन भी है, आ, उसी प्रकार से तीसरी कसम का नाम मारे गए गुलफाम भी है। तो अगला क्वेश्चन है, गैंग्रीन कहानी के संदर्भ में, गैंग्रीन कहानी के संदर्भ में आपको बताना है सही सही तथ्य क्या है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो पे B C E, B C और ई सही है। बी का मतलब कि इस कहानी में अज्ञेय को निम्न मध्यम वर्गीय जीवन की विषमताओं को चित्रित करने में सफलता मिली है। और सी है, इस कहानी में अज्ञेय ने दाम्पत्य जीवन की सारहीनता और एक रास्ता को चित्रित किया है। इसके बाद ई है, गैंग्रीन के रोगियों के अक्सर पैर काटे जाने की सूचना जीवन की त्रासदी को अभिव्यक्त करते हैं। अगला क्वेश्चन है, आषाढ़ का एक दिन नाटक में मल्लिका के कथन कौन से हैं? तो आषाढ़ का एक दिन में मल्लिका का कथन कौन सा है? तो दूसरा यहाँ पे सही है, बी सी और ई सही है, बी सी और ई सही है। बी का मतलब कि कोई भूमि ऐसी नहीं जिसके अंतर में कोमलता ना हो। सी है, आज तक का जीवन किसी तरह बीता ही है, आगे भी बीत जाएगा। और यहाँ पे आपका ई वाला सही है। ई का मतलब कि ये प्रतियां मैंने उज्जैनी से आने वाले व्यवसायियों से प्राप्त की हैं। तो यह सब मल्लिका का कथन है, देख रहे हैं, थोड़ा सा डीप क्वेश्चन आजकल पूछ रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारत दुर्दशा से, कहाँ से, किसकी दुर्दशा? भारत की दुर्दशा। इसमें कथनों पर विचार करना है और सबसे उपयुक्त उत्तर यहाँ से चुनना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरा, ए सी और ई। ए का मतलब कि इस नाटक में भारत दुर्दशा और उसकी सेना के माध्यम से भारत दुर्दशा के चित्र प्रस्तुत हुए हैं। और सी है, भारत दुर्दशा नाटक भारतेंदु के व्यथित हृदय की अभिव्यक्ति है। और ई है, इस नाटक में भारतेंदु के देशभक्त और समाज सुधारक के समाज सुधारक रूप के दर्शन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अध्यापक पूर्ण सिंह, अध्यापक पूर्ण सिंह से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर यहाँ से आपको चुनना है। तो यहाँ से सही उत्तर की बात की जाए तो ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, ए बी और सी। ए का मतलब कि हिंदी, पंजाबी और अंग्रेजी में लिखने वाले पूर्ण सिंह ने अंग्रेजी में सर्वाधिक लिखा है। और बी है, पूर्ण सिंह ने स्वामी रामतीर्थ की जीवनी 1924 में लिखी थी। और सी है, पूर्ण सिंह पारंपरिक भारतीय उदात्त जीवन मूल्यों को आधुनिक पाश्चात्य दर्शन एवं विज्ञान के आलोक में नया रूप देकर प्रस्तुत करना चाहते थे। अगला क्वेश्चन है, शिव शंभू के चिट्ठे से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। शिव शंभू के चिट्ठे से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो सही है। दो का मतलब कि ए सी और ई। ए का मतलब कि शिव शंभू शर्मा एक कल्पित चरित्र है। सी है, इन निबंधों में व्यंग विनोद भाव का बड़ा सहजता से प्रयोग करते हैं। और ई है, शिव शंभू अपने को वायसराय के समक्ष गूंगी प्रजा का एक वकील यानी कि दुरासा मानते हैं, गूंगी प्रजा का एक वकील।
अगला क्वेश्चन है निबंधकार प्रताप नारायण मिश्र से संबंधित। तो देखिए इसमें क्या सही आंसर है यहाँ पे निबंधकार के रूप में, तो यहाँ पे ए, सी और ई सही है। आ, सबसे उपयुक्त उत्तरों को चुनना है तो ए वाला सही है, प्रताप नारायण मिश्र को हिंदी का एडिसन कहा जाता है, यह बात सही है। इसके बाद आपका सी सही है, सी का मतलब कि निबंध के क्षेत्र में उन्हें आत्मव्यंजक निबंधों का जन्मदाता माना जाता है। और ई क्या है, ई है कि उनके निबंधों में संस्कृत और उर्दू के शब्दों के साथ बेसवारे के ग्रामीण कहावतें और शब्दों का भी प्रयोग आ, मिलता है। क्वेश्चन नंबर अगला है आवारा मसीहा के संदर्भ में विचार करना है, फिर उसके बाद मतलब क्वेश्चनों को पढ़ना है, वाक्यों को, इसके बाद सबसे सही उत्तर चुनना है आवारा मसीहा के बारे में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर है आपका बी, सी और डी। यानी बी में क्या है, गांगुली परिवार के किशोर नव हुल्लोड़ के प्रति लोलुप दृष्टि से देखते थे। इसके बाद आपका सी है, सी है बड़ी दीदी कहानी के प्रकाशन के समय शरद चंद्र कहाँ थे, रंगून में थे। यह भी क्वेश्चन मतलब आ चुका है आपका शब्दों में। इसके बाद आपका डी है, देवदास लिखते समय शरद चंद्र की आयु कितनी थी, सत्रह साल। कितना, मात्र सत्रह साल। अगला क्वेश्चन मुर्दहिया से है, मुर्दहिया कहाँ से, मुर्दहिया, मुर्दहिया है और सबसे सही उत्तर चुनना है और इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, ए, सी और डी। यानी तुलसीराम के गांव का नाम बारह गांवा था, यह बात बिल्कुल क्या है, दुरुस्त है, दुरुस्त का मतलब सही है। और सी क्या है, बाबा हरिहर दास ने तुलसीराम का नामकरण किया था, यह भी बात सही है। और डी क्या है, कलकत्ता जाकर बलुम ने अपने नाम के आगे रविदास जोड़ दिया था, बलमू ने। फायर ब्रिगेड चलवा दो ना। अगला क्वेश्चन है तत्पुरुष समास, मतलब कि यहाँ पे सुमेलित करना है। सुमेलित करने वाली बात यदि की जाए तो यहाँ पे आप आसानी से सुमेलित कर सकते हैं। जैसे कि ऑप्शन तो यहाँ पे कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर चार सही है। ए का तीसरा यानी तत्पुरुष समास जो है आपका शिवालय में है, यानी शिव का आलय। और बी का वन है द्वंद्व समास यानी कि लव कुश, तो लव और कुश। अव्ययी भाव समास की बात की जाए तो दूसरा है यानी कि यथामति, यानी कि जैसा यथा वथा आ जाता है ना तो वहाँ पे अव्ययी भाव रहता है। और बहुव्रीहि समास मतलब कि अलग ही उसका अर्थ है, यानी कि चौथा इसका है चक्रपाणि। इतना।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका सुमेलित वाला हो गया। ठीक है, बीच में थोड़ा आवाज़ धीमा रहा होगा तो भी थोड़ा सा बढ़ा के देख लीजिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल इशू आ गया था। अगला क्वेश्चन है, मतलब यहाँ पे संप्रदाय दिया है और इधर उस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है उससे आपको मिलाना है, संप्रदाय और इधर प्रवर्तक। तो इसका सही आंसर क्या है, तीसरा सही है, यानी कि पहला जो श्री संप्रदाय है, श्री संप्रदाय को किसने दिया था,
किसने दिया था? ए का वन है यार, ए का वन सिर संबंध <laughs> तीसरा सही है। क्या है? तीसरा सही है, तीसरा सही है। यहाँ पे ए का थ्री यानी कि श्री संप्रदाय के प्रवर्तक रामानुजाचार्य, बी का थ्री ब्रह्म संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? मध्वाचार्य। और मध्वाचार्य का नाम और किस लिए आता है वह भी आप कमेंट करके बताइए। सी है चौथा, मतलब सी का चौथा है रुद्र संप्रदाय के जो प्रवर्तक है विष्णु स्वामी है, और सनक आदि के निम्बकाचार्य, सनक आदि के निम्बकाचार्य। बस ऐसे ही है। अगला फिर सुमेलित करना है, इधर आपका रचना है, इधर रचनाकार है। मंटो मेरा दुश्मन, ए और वे, जंजीरें और दीवारें, प्रेमचंद घर में, कौन किसका है, कौन किसका है? इसका सही आंसर है दूसरा वाला। दूसरा वाला क्या है उसको हम मिला के भी दिखाते हैं। देखिए जैसे कि दूसरा है आपका ए का तीसरा है मंटो मेरा दुश्मन यानी कि उपेंद्र नाथ अश्क, ए और वे यानी कि बी का चौथा, बी का चौथा यानी कि चौथा का मतलब कि यहाँ पे जैनेन्द्र कुमार है। जंजीरें और दीवारें, जंजीरें और दीवारें किसका है? रामवृक्ष बेनीपुरी का। और इसके बाद प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी, प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी। देखिए यह सरल है इसलिए तीन जगह दे भी दिया है, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन काव्य प्रकाश से है, मतलब इधर ग्रंथ का नाम दिया है उधर समय दिया है, तो इसका इधर मतलब काव्य प्रकाश है, चंद्रालोक है, कुवलय आनंद है, साहित्य दर्पण है, और इधर समय दिया है किस सती का किस समय है, तो उस हिसाब से यहाँ पे लिखा गया है। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर की बात की जाए तो तीसरा है। ए का चौथा का मतलब कि काव्य प्रकाश कब का है? ए का चौथा है, ए का चौथा है, ए का चौथा का मतलब कि यहाँ पे है आपका, सॉरी फिर से देखते हैं, फिर से देखते हैं काव्य प्रकाश वाला। तो यहाँ पे तीसरा नंबर का सही है, ए का चौथा, चौथा का मतलब कि ग्यारहवीं सदी में काव्य प्रकाश है, और बी का यहाँ पे तीसरा है, तो चंद्रालोक आपका क्या है तेरहवीं सदी का, और उसके बाद सी का दूसरा है यानी कि कुवलयानंद सत्रहवीं सदी का है, और साहित्य दर्पण डी है, और डी का पहला है चौदहवीं सदी। अगला क्वेश्चन आपका पुस्तक है आलोचक है, उसको सुमेलित करना है, पुस्तक एक तरफ एक तरफ आलोचक। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका भी सही जवाब क्या है? तीसरा है, यानी कि गोस्वामी तुलसीदास इधर है रामचंद्र शुक्ल। तुलसी काव्य मीमांसा की बात की जाए तो यहाँ पे आपके उदय भानु सिंह हैं। तुलसी आधुनिक वाता वातायन से इसका बात की जाए तो यहाँ पे रमेश कुंतल मेघ हैं। लोकवादी तुलसीदास की बात की जाए तो यहाँ पे विश्वनाथ त्रिपाठी है।
अगला क्वेश्चन यह भी सुमेलित करना है, मतलब सुमेलित वाला लगातार दे दिया है। शेखर एक जीवनी भाग एक, मतलब जो हम लोगों के सिलेबस में है, और इधर मतलब उसके खंडों के नाम है, इधर आपका खंड के शीर्षक हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा किस कौन किसका है, यह आपको मिलाना है, यह हम लोगों को मिलाना है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। देखिए इसे प्रथम खंड का नाम क्या है, उषा और ईश्वर। दूसरे खंड का आपका नाम क्या है, दूसरे खंड का नाम है बीज और अंकुर। तीसरे खंड का आपका नाम क्या है, तीसरे खंड का नाम आपका है चौथा, यानी कि प्रकृति और पुरुष। चौ और चौथा जो आपका है उसका नाम है पुरुष और परिस्थिति, उसका शीर्षक कौन है, पुरुष और प्रकृति। अगला क्वेश्चन है, यह भी सुमेलित करना है, इधर पात्र दिया है, इधर कहानी दिया है। देखिए पात्र और कहानी इधर दिए हैं <laughs> पात्र और कहानी दिए हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी कि किरण कहाँ की है, कानों में कंगना की। और जो आपका लक्ष्मा है वह कहाँ की है, कोसी की घटवार की। अनीता आपकी राही की है। सामनाथ कहाँ के हैं, चीफ की दावत के। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इधर नाटक है, इधर पात्र हैं, चंद्रगुप्त, अंजू दीदी, बकरी और स्कंदगुप्त। मतलब ये थोड़ा सा कठिन हो सकता है क्योंकि उतने प्रचलित नहीं रहा है नाटक, मतलब यह सब प्रचलित है लेकिन जो पूछने का तरीका है उस हिसाब से थोड़ा सा आपको अन्य की अपेक्षा हल्का सा आपको कठिन लग सकता है। तो यहाँ पे देखते हैं चंद्रगुप्त वाला जो है, यहाँ पे सही आंसर क्या आ जाएगा, तीसरा है, यानी कि चंद्रगुप्त का आपका जयमाला है। और इसके बाद बी का वन यानी कि अंजू दीदी की मुन्नी है, बकरी, बकरी का दूसरा है यानी कि राम है, स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त के तीसरे यानी कि ई का <laughs> डी का थ्री, <clears throat> एक मिनट, ए का फोर है ना यार, चंद्रगुप्त की लीला है और डी स्कंदगुप्त के जयमाला है। देखिए तीसरा, ठीक, नाटक चंद्रगुप्त का मतलब कि आ, मिलाना है। और इधर चंद्रगुप्त का मतलब कौन है, तो चंद्रगुप्त का है आ, लीला, सॉरी जो हमने मतलब उस बार जानबूझ के मतलब अनजाने में गलत हुआ, अंजू दीदी, अंजू दीदी के जो पात्र हैं वह आपकी बी का वन यानी कि मुन्नी है, और बकरी सी का दो, सी का दो का मतलब कि राम, और डी का थ्री यानी कि जयमाला, ठीक। अगला क्वेश्चन सुमेलित करना है, निबंध संग्रह है और इसके संपादक कौन है, चिंतामणि का, चिंतामणि भाग एक का दो मतलब चार भागों में है, कौन कौन किसका संपादक है यह आपको बताना है। चिंतामणि जिससे इसका सही आंसर तीसरा हो जाएगा, ए का तीन है, चिंतामणि भाग एक के रामचंद्र शुक्ल, और चिंतामणि भाग दो के हमारे कौन है, डॉक्टर नामवर सिंह। चिंतामणि तीसरे भाग के कौन है, तीन चिंतामणि तीसरे चिंतामणि तीसरे भाग के जो प्रवर्तक हैं, मतलब कि माने जाते हैं संपादक, उनका नाम क्या है तीसरे भाग के? तीसरा भाग का मतलब कि सी का दो, यानी कि डॉक्टर नामवर सिंह। अच्छा बी का वन है ना, चिंतामणि डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं। क्या यार, चिंतामणि चौथे भाग है कुसुम चतुर्वेदी। ठीक है, देख के भी कैसे गलत बता दे रहे हैं, मतलब हो जाता है, आप ध्यान से देखिएगा तो आपका गलत नहीं होगा। रामचंद्र शुक्ल पहले भाग के, दूसरे भाग के आपके हैं विश्वनाथ प्रसाद, तीसरे भाग के हैं आपके डॉक्टर नामवर सिंह और चौथे के हैं डॉक्टर कुसुम चतुर्वेदी और ओम प्रकाश सिंह। अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि के मानकीकरण के प्रयासों को पहले से बाद के क्रम में लगाना है, या मतलब देवनागरी लिपि जो है संविधान वहाँ से दे दिया है, तो यहाँ पे आपका जिस पे दो जोर दिया जा रहा है आजकल, उस यह इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसका सही आंसर की बात की जाए तो बी सी, सॉरी तीसरा पे क्या है, बी है, ई है, C D A, B E C D A, B E C D A, मतलब इसी क्रम में आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार रामविलास शर्मा द्वारा रचित कहानियाँ पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा रामविलास शर्मा का? इसका सही आंसर तीसरा हो जाएगा। तीसरे में क्या है? B A D C B A D C E, पहले बी आएगा, फिर ए आएगा, फिर डी आएगा और फिर ई आएगा, फिर लास्ट में सी आएगा। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही है, B A D C E. अगला क्वेश्चन है, स्थापना वर्ष के आधार पर निम्नलिखित में से संस्थाओं को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। Arya Samaj, theosophical society, Ramakrishna Paramahansa, Ramakrishna Paramahansa, Brahmo Samaj और प्राथमिक समाज में आपको बताना है कौन पहले से बाद के क्रम में आया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आ, इसका सही जवाब हो जाएगा दूसरा। दूसरा कहने का मतलब कि यहाँ पे हम देख सकते हैं, दूसरा का मतलब कि डी ई आएगा फिर ए बी सी आएगा, डी ई फिर ए बी सी, यानी डी कहाँ पे है? ब्रह्म समाज आएगा, फिर आपका आएगा आ, फिर आपका आएगा क्या आएगा दूसरा यहाँ पे सही है ना, डी के बाद ई आएगा, ई मतलब प्रार्थना समाज, उसके बाद ए बी सी आएगा, आर्य समाज, फिर थियोसोफिकल सोसाइटी, फिर दूसरे दूसरे आएंगे। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं, डी ए बी सी वाले क्रम में लगा लीजिएगा। अगला है, कामायनी के सर्गों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए, बहुत ही ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जो दिया है उसी में से हमें लगाना है, ऐसा नहीं कि बीच में छूट गया तो फिर उसके ना लगाएं तो बाद में लगाएं। तो इसका सही जवाब है E B D A C, E B D A C.
तो यहाँ पे कामायनी के सर्गों को लगाना है कि कुल कितने कामायनी में सर्ग हैं, पंद्रह सर्ग हैं, और जो दिया है उसके हिसाब से तो आपका यही हो जाएगा चौथा वाला, मतलब E B D A C. E B पहले क्या आएगा, ई आएगा श्रद्धा, फिर आएगा काम, फिर आएगा आपका लज्जा, फिर आएगा कर्म, फिर आएगा ईड़ा। इसी क्रम से मतलब पंद्रह को अच्छे से देख लीजिएगा एक बार। अगला है निम्न उपन्यासों को प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले के बाद के क्रम में आपको लगाना है, पहले से बाद के क्रम में आपको लगाना है निम्नलिखित निम्न उपन्यासों को। किसको? निम्न उपन्यासों को। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, B E A C D, B E A C D. क्या कोई ऑप्शन है? नहीं, मतलब B E A C, B E A C D यह आया हुआ इनका सही हो जाएगा। तो यहाँ पे इस क्रम में आपको देख लेना है कि किस क्रम में है, मतलब वो उस समय दिया था ना तो ऑप्शन ही गलत कर दिया था। तो हमें यहाँ पे बता देते हैं, राग दरबारी उन्नीस सौ अड़सठ, मैला आंचल उन्नीस सौ चौवन, आपका बंटी उन्नीस सौ इकहत्तर, मानस का हंस झूठा सच, झूठा सच उन्नीस सौ अट्ठावन, अट्ठावन का है ना, और मानस का हंस। तो इनको आप लगा लीजिएगा। मानस का हंस कब का है? आ, मानस का हंस कब का है? मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर, जहाँ तक मैं याद कर पा रहा हूँ। यदि मैं गलत हूँ तो आप कमेंट करके बताइएगा। तो इसी क्रम में होगा, इसी क्रम में होने का मतलब इस क्रम का हम सही आपको बता देते हैं। आ, सबसे पहले क्या आएगा, देखिए सबसे पहले आएगा आपका मैला आंचल, फिर उसके बाद क्या आएगा झूठा सच, इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद आएगा राग दरबारी, राग दरबारी के बाद आपका आएगा, राग दरबारी के बाद आएगा आपका, आपका बंटी, और फिर इसके बाद आपका आएगा, इसके बाद आपका आएगा सी छूट गया क्या, मानस का हंस <laughs> नहीं, फिर इसके बाद आपका मानस का हंस आएगा लास्ट में, ठीक है, मानस का हंस लास्ट में आएगा, यानी हमारे कहने का मतलब B E A C D, ठीक है। जो भी डाउट रहे पूछ लीजिए, मतलब थोड़ा बहुत मिस्टेक, सिली मिस्टेक का हो सकता है, हालांकि अपनी तरफ से हम लोग आ, हम सही सही बताने का प्रयास करते हैं। अगला है निम्नलिखित कहानियों को मतलब सही से बताने का प्रयास करने का मतलब पूरा सही ही रहता है, कभी कभार हो गया, छूट गई चीज़ें, या फिर हो गया, मतलब इंसान ही है, हम लोग भी तो इंसान ही हैं, गलती हो सकती है। निम्नलिखित कहानियों को प्रथम प्रकाशन वर्ष के आधार पर पहले से बाद के क्रम में लगाइए। ऑप्शन है ईदगाह, आकाशदीप, कानों में कंगना, परिंदे और राजा निर्वंशिया। तो इस कहानी की बात की जाए तो आ, <clears throat> इसमें आपको आ, सही आंसर क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा, यानी कि पहले सी फिर बी फिर ए फिर डी फिर और E, C B A D E, C B A D E. मतलब कहने का मतलब कि पहले कानों में कंगना आएगा, फिर आकाशदीप आएगा, फिर इसके बाद ईदगाह आएगा, फिर आएगा आपका परिंदे, फिर लास्ट में आएगा राजा निर्बंसिया। तो यह अस्सी क्वेश्चन तक हो चुका है, मतलब आज पच्चीस क्वेश्चन हुए हैं। पच्चीस क्वेश्चन ना ज़्यादा हो गया क्या, पचहत्तर ही होना चाहिए था। चलिए कोई बात नहीं, <laughs> हमें पचहत्तर ही करना चाहिए था, थोड़ा सा मतलब ध्यान भटका, सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, जैसा कि आप देख सकते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, पहले हम बीस क्वेश्चन किए थे तो वहीं आदत हो गई थी, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जो भी दिक्कतें हैं, समस्याएँ हैं, आपके सवाल हैं, उसको कमेंट के माध्यम से भी पूछ सकते हैं और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। ठीक है, और इसको अच्छे से बनाने का प्रयास किया गया है, बताने का प्रयास किया गया है, फिर भी जहाँ पे भूल चूक हो उसको बता दीजिएगा, उसको सुधारने का प्रयास किया जाएगा। नमस्कार।